कॉमन वेल्ट गेम्स के हावारे से बड़ी ख़वर आपको बताते हैं हिंदुस्तान को पहला गोल्ड मिल गया है मीरा भाई चानू ने हिंदुस्तान को पहला गोल्ड मैडल दिला दिया है 49 से किलो कैटेगरी में पहला गोल्ड हिंदुस्तान के नाम अब तक का खाता मीरा बाई चानू ने खोल दिया है तो कॉमनवेल्ट गेम्स में हिंदुस्तान का शांदार आगास हो चुका है आज कॉमनवेल्ट गेम्स का दूसरा दिन और दूसरे दिन ही हिंदुस्तान की जोली में तीनों मैडल्स आ चुके हैं और तीनों ही मैडल्स वेट लिफ मेडल वेट लिफ्टिंग में मिले हैं मेरा वाई जानू जिनसे उमीद थी कि गोल्ड की मेरा आपको आदत है या आप इसके लिए को स्पेशल एटेंट करती है कि गोल्ड सिल्वा गोल्ड हर टॉर्नमेंट में एक चैंपिन की तरह नदर आती है मैं आदत बोलू या इंडिया के लिए जरूरी है वेलिफ्टिंग के लिए भी तो मैं हर कॉम्पिटिशन में सोच्टे हैं कि मुझे इंडिया के लिए कुछ कर के दिखाना है और मैदल जीतना है वह सब तो मैंने करके दिखाया है कि अच्छा है कि मैंने गौल मेदल दिया और रेकोर्ट पी में खुट का जो रेकोर्ट है वह भी मैंने कवर किया तो यह हां मेरे आदत ही यह आदत जो है कि अपको दिखाता है वो हंगर है तो टोक्यो के बाद भी लगाता है हां हमने तोक्यो की बात ही हम ठोट की हुट की पाद गेंस में एक टोक्यो की बात ही हमारी बडा कॉंपिटिशन है तो हम पहले से प्लान किया थे कि कि मोवल गेमस हम गोल ले ना है उन्डिया के लिए वेलिप्टिंग के लिए और हम आगी का जो भी वल्च एंपिसिप है इसे के लिए हम confidence मिलते हैं तो यह competition मेरे लिए सबसे important ही कि खुट की उपर fight करने के मेरा अपनी Tokyo Olympics से अब तक क्या आपके सफर की बात करें कितना और इंप्रूफ किया और कितनी मेहनत की और क्या खास किया हाँ मैंने बहुती मैनत किया हैं कि Tokyo के लिए भी हमने पूरा पांच साल मैंने मैनत किया था तो इसमें मेरा जो सपना है पुरा मिला इसकी बाद पे मैं यह कमवल गेम्स और Asian Games हुआ था पूरा तयारी में थे कि लिए आम कुछ कर सकें इंडिया के लिए मैदल देने के लिए तो अच्छा भी रही और हाँ मैनट सबको करने पर दे तो मैं तो आदत हो गई है ना यह देखने की ती रंगा उपर जा रहा है गले में गोल्ड है इस बार भी कुछ अलग सी ला रहा था यह हर बार हर बार नया कुछ लगता है इस बार मुझे बहुत अच्छा लगा कि आज तक मैंने जब हर कॉंबिडिशन में इतना क्राउथ नहीं देखा तो अलेंपिक में भी इतना क्राउथ नहीं थे तो यह बहुत अच्छा लागा बहुत सपोर्ट मिला है अखरी सवाल आप डेलिकेट किसको करेंगी और यह जो आपने यह पैने यह कब तक पहने रहना जाती है जब तक पहर इसमें गोल्ड नहीं होता हां जी मैं हर कॉंपि मैं यह मेरा ममी ने प्यार से दिया है और यह मेरा लगकी यह इर्रिंग्स है मेरा फेरीक और मेरा फेडरशंस मेरा कोच hard support दिया हैं उन्ह Prix से मैं हर competition में इंपरूब मे valeur कई बहुत बहुत शुक्रिया और उम्मीड करते हैं उर बी ऐसे मेरे जीते रहे तो यह तो यह हमारे साथ किरन चोपरा, सी मीडिया, बमेंगा